अपनी मंजिल का रास्ता दूसरों से पूछिएगा तो भटक जाइएगा, क्योंकि आपके मंजिल की अहमियत जितनी आप जानते हैं उतनी और कोई नहीं जानता। वक्त बुरा हो तो मेहनत करना, वक्त अच्छा हो तो किसी की मदद करना। तैरना सीखना है तो पानी में उतरना ही होगा, किनारे बैठकर कोई गोताखोर नहीं बनता। तुलना के खेल में मत उलझिए, क्योंकि इस खेल का कहीं कोई अंत नहीं। जहां तुलना की शुरुआत होती है वहीं से आनंद और अपनापन खत्म हो जाता है। अपनी समस्याएं हर किसी के साथ मत बांटिए। कोई मीठा बोल रहा है या सहानुभूति दिखा रहा है तो इसका अर्थ यह नहीं कि वो आपका शुभचिंतक ही हो। मन को इतना मजबूत बनाइए कि किसी के भी व्यवहार से मन की शांति भंग न होने पाए। वक्त बदलते देर नहीं लगती, इसलिए कभी हद से ज्यादा फूलो मत और अपनों को कभी भूलो मत। ढाई अक्षर के ब्रह्मा और ढाई अक्षर की सृष्टि, ढाई अक्षर के विष्णु और ढाई अक्षर की लक्ष्मी, ढाई अक्षर की दुर्गा और ढाई अक्षर की शक्ति, ढाई अक्षर की श्रद्धा और ढाई अक्षर की भक्ति, ढाई अक्षर का त्याग और ढाई अक्षर का ध्यान। जन्म से लेकर मृत्यु तक हम बंधे हैं ढाई अक्षर में, और ढाई अक्षर ही वक्त में और ढाई अक्षर ही अंत में। समझ न पाया कोई भी है क्या रहस्य इस ढाई अक्षर में। खाना बनाते वक्त मेरी माँ का मीठे स्वर में गीत गुनगुनाना उतना ही जरूरी है जितना खाने में नमक। जिस दिन वो नहीं गुनगुनाती उस दिन रसोई सूनी लगती है और पकवान फीके। बीवी एक मधुमक्खी है, हर समय डंक मारती है। बाहर वाली तो तितली है, मन को रिझाती है, खुश कर जाती है। लेकिन जरा सावधान, ये तितली रस चूसकर उड़ जाती है और फिर कभी हाथ नहीं आती। और भाई लोग फिर याद अपनी मधुमक्खी की ही आएगी, क्योंकि वो डंक तो मारती है लेकिन घर को शहद से भी वही भरती है। एक लड़की से ज्यादा मजबूर तो एक लड़का होता है जो दिल टूटने पर भी दिल खोल के रो नहीं सकता। घमंड और पेट जब ये दोनों बढ़ते हैं तब इंसान चाह कर भी किसी को गले नहीं लगा सकता। जिस प्रकार नींबू के रस की एक बूंद हजारों लीटर दूध को बर्बाद कर देती है, उसी प्रकार मनुष्य का अहंकार भी अच्छे से अच्छे संबंधों को बर्बाद कर देता है।
दुनिया की ताकतवर चीज है लोहा, जो सबको काट डालता है। लोहे से ताकतवर है आग, जो लोहे को पिघला देती है। आग से ताकतवर है पानी, जो आग को बुझा देती है। पानी से ताकतवर है इंसान, जो उसे पी जाता है। इंसान से भी ताकतवर है मौत, जो उसे खा जाती है। और मौत से भी ताकतवर है भक्ति, जो मौत को भी टाल देती है। जब व्यक्ति के जेब में पैसा होता है तो वह भूल जाता है कि वह कौन है, लेकिन जब उसके पास पैसा नहीं होता तो दुनिया भूल जाती है कि वह कौन है। जिन पौधों की परवरिश हमेशा छांव में होती है वह अक्सर कमजोर होते हैं, और जिन पौधों की परवरिश हमेशा धूप में होती है वह हर मौसम को झेल लेते हैं। लोग बुराई करें और आप दुखी हो जाओ, लोग तारीफ करें और आप सुखी हो जाओ, मतलब आपके सुख दुख का स्विच लोगों के हाथ में है। कोशिश करें कि ये स्विच आपके हाथ में ही रहे। पानी पीने से पहले प्यास का दुख भुगतना पड़ता है, पैसे की प्राप्ति से पहले निर्धनता का दुख भुगतना पड़ता है, नींद का मजा लेने से पहले थकान का दुख भुगतना पड़ता है। संसार के किसी भी सुख की प्राप्ति से पहले दुख अवश्य भुगतना पड़ता है। जब तक खुद दर्द से ना गुजरो, दूसरे का दर्द का एहसास कभी नहीं होता। झूठी बात पर जो वाह करेंगे वही लोग आपको एक दिन तबाह करेंगे। किसी के साथ धोखेबाजी करके खुश मत होइएगा। तकदीर जब तमाचा मारती है तो वो मुंह पर नहीं, सीधा रूह पर लगता है। मैं अपनी जिंदगी में हर किसी को अहमियत देता हूँ, क्योंकि जो अच्छे होंगे वो साथ देंगे और जो बुरे होंगे वो सबक देंगे। जिंदगी जीने के लिए सबक और साथ दोनों जरूरी होता है। मेरी फितरत जान लो, जरूरत से ज्यादा मुझसे झुका नहीं जाता और जहां जरूरत नहीं मेरी वहां मुझसे रुका नहीं जाता। चाय में मक्खी गिरे तो चाय फेंका जाता है और घी में गिरे तो मक्खी फेंका जाता है। इंसान घाटा मुनाफा देखकर सिद्धांतों का ढोंग करता है। पितामह भीष्म के जीवन का एक ही पाप था कि उन्होंने समय पर क्रोध नहीं किया, और जटायु के जीवन का एक ही पुण्य था कि उसने समय पर क्रोध किया। परिणाम स्वरूप एक को बाणों की सैया मिली और एक को प्रभु श्री राम की गोद। अतः क्रोध भी तब पुण्य बन जाता है जब वह धर्म और मर्यादा के लिए किया जाए, और सहनशीलता भी तब पाप बन जाती है जब वह धर्म और मर्यादा को बचा ना पाए। वक्त की एक आदत बहुत अच्छी है, जैसा भी हो गुजर जाता है। वक्त और अपने जब दोनों एक साथ चोट पहुंचाए तो इंसान बाहर से नहीं अंदर से भी पत्थर बन जाता है।
अगर मेरे पास 1 रुपया है और आपके पास भी 1 रुपया है और हम एक दूसरे से बदल लें तो दोनों के पास एक एक रुपया ही रहेगा। किंतु अगर मेरे पास एक अच्छा विचार है और आपके पास एक अच्छा विचार है और दोनों आपस में बदल लें तो दोनों के पास दो दो विचार होंगे। तो अच्छे विचारों का आदान प्रदान जारी रखिए और अपनी मानसिक पूंजी हमेशा बढ़ाते रहिए। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और दोस्तों ऐसे ही मोटिवेशनल वीडियोज देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको मिलते हैं अपने एक नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।